तब्लाइण के थ्रूख कैसे हजारों लाखों रुपई कमाये जा सकते हैं उसके बारे हमें हम लुग बात करने वाले हैं तो दोस्तों ऐसी ही वीडियो हम लेके आते हैं तो प्लीज हमाये स्नेल गो सब्सकॉप करें सपोर्ट करिए वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करिएगा अब पूरे वीडियो पे बने रहेए तो लिखना एक कला है लिखने वालों ने महान गरंथ वेद पुरान आधी को लिख डाला वेद जैसे शाम वेद, रिग वेद, अचुर वेद एवं अथर वेद को लिख डाला है लिखना एक कला है इसी से कैसे पैसे कमाया जा सकते हैं अगर आपकी लिखना लिखना आपका हॉबी है तो उसको कैसे online लिख के आप ऐसे कमा सकते हैं तो article लिखना होता है, blogging के थूँ तो article लिखना एक कला होती है article का मतलब होता है सब्दों का सही इस्तमाल करना हम लोग एक दूसरे से face to face बात करते हैं तो अपनी feelings, face expression समझते हैं लेकिन लिखने में कौन से सब्दों को कहा रखना है ये सब हमको अगर पता है तो हम लोग लाखों रुपए तक कमा सकते हैं blogging के थूँ बहुत लोग ऐसा कर रहे हैं और कमा रहे हैं उन्ही ऐसे लोगों के बारे में बताऊंगा ताकि हम लोग उनसे inspire हो और उनके बारे में जाने की कैसे वो लोग कमार हैं कौन हैं ये लोग उन्ही के बारे में हम लोग देखेंगे तो पहले नमर पे जो blogger हैं टॉप मोस्ट इंडिया के professional blogger हैं जिनका नाम है अमित अगरवाल और बहुत से blogger जो हैं इनसे inspire होते हैं और इनकी जो famous website है उस पे आप लोग जाके विजिट कर सकते हैं website है lebnol.org और एक है ctrlq.org ये अमित अगरवाल हैं इंडिया के professional blogger हैं तो इनकी website पे आप लोग विजिट करके देख सकते हैं और ये लाखो रुपए कमाते हैं अपने blog के थरूँ लिखने की कला इनकी अंदर है उसी के थरूँ ये लाखो रुपए कमाते हैं और दूसरे नंबर पे जो आते हैं वो है हर्श अगरवाल blogging field में इनका अलग ही अपना नाम है अलगी नाम से अपना ये जाने जाते हैं और इनका फेमस ब्लॉग जो है उसका नाम है South Me Loud यानि SML ये अपनी जन्नी 2008 में स्टार्ट किये थे और ये आज की डेट में लाखो करोणों रूपए कमा रहा हैं ब्लॉगिंग की तरूप और जो South Me Loud है has become one of the most popular blogs in India इनके जो ब्लॉग होते हैं वो होते हैं making money online website, wordpress and managing blogs तीन से आप लोग सीख सकते हैं कि कैसे लाखो रूपए कमाए जा सकते हैं ब्लॉग के थूँ ये दूसरे नमबर पर आते हैं इन्डिया में इनसे भी काफी ब्लॉगर जो हैं और जो तीसरे नमबर पर हैं वो एक female है स्रद्धा सर्मा बिहार की हैं ये और ये भी अपनी जर्नी 2008 में start की थी और ये female top most blogger में से पहली female है स्रद्धा सर्मा जो ब्लॉग के थूँ लागो रूपए कमाती हैं और इनका जो ब्लॉग है वो है yourstory.com इस पे आप लोग विजिट करिए और इनके बारे में आपको पता चलेगा ये क्या करती है इनकी earnings कितनी है और महीने में कितना कमाती है अगर ये जानना चाहते हैं तो इस पे एक वीडियो में और आप लोगों के लिए बना दूँगा अगर आप कमेंट कर सकते हैं कमेंट करके बताएंगे तो और जो इनका ब्लॉग है yourstory ये एक leading media website है जो entrepreneurs और leader और founder जो होते हैं उनकी story को ये share करती है तो ये थी और जो चौथे नम्मर पे हैं वो है वरुन कृष्णा और ये blogger है most popular mobile blogs mobile की बारे में ये लिखते हैं और phonearena.com इनका blog है ये basically mobile phones पे लिखते हैं उनका review करते हैं phone finder news आदी ये सब चीज़ों पे ये लिखते रहते हैं ब्लॉग इनका है और ये blog का नाम है जो arena.com है phonearena.com ति इनकी website वे आप लोग जाके देख सकते हैं कि ये कैसे कमाते हैं कैसे लिखते हैं और ये जित्ते भी सारे blogger हैं ये आपको बताते भी हैं कि कैसे blog लिखा जाता है और पांचवे नम्मर पे जो है वो है स्रीनिवास तमाधा ये एक पॉपुलर programming blogs लिखते हैं programming पे ये blogs लिखते हैं बेसिकली और इनका जो blog का नाम है वेब साइट है ओ है नाइन लेशन ये नाइन लेशन करके इनका ब्लॉग है ये बिसिकली प्रोग्रामिंग से ब्लॉग लिखते हैं programming पे ही तो ये PHP, Ajax और अधर जो programming language है उस पे ये अपना blog लिखते हैं लेब डिजाइन पे ये सारे blog लिखते हैं तो दोस्तों ये सारे blogger है इंडिया के top blogger है जो महीने के लाखो करोणों रुपए तक छापते हैं कमाते हैं के वल ब्लॉगिंग से लिखने की कला सही सब्दों को कैसे पिरोते हैं सब्द को कैसे एक जगा मिल के एक पूरा पूर blog लिखा जाता है ये सब आप लोग यहां पर जाएंगे ये सब motivational चीज़े हैं आप लोग को देखनी चाहिए तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लेगे तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल पर पहली बार अगर आए हैं तो प्लीज यार चैनल को सब description box में मिल जाएगा और Instagram पे भी आप लोग follow कर सकते हैं वहां पर आपको update मिलती रहती है तो दोस्तों देखने के लिए thank you, thank you for watching and keep learning